नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस channel thepowerofom पर। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की इच्छा रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेवे। जय श्री राम। मलमास के समापन से पहले जरूर कर लें ये काम, बनी रहेगी लक्ष्मी मां की कृपा। धार्मिक महत्व के साथ साथ मलमास का यह महीना ज्योतिष शास्त्र में भी विशेष महत्व रखता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अधिक मास में कुछ विशेष उपाय करने से लक्ष्मी मां की कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। आइए जानते हैं कि वह कौन से काम है जिन्हें मलमास में करने से धन की देवी मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। जिस प्रकार से sawan का महीना भगवान शिव की आराधना के लिए समर्पित है, ठीक उसी प्रकार पुरुषोत्तम मास का यह महीना भगवान विष्णु को समर्पित माना जाता है। श्रावण मास के बीच 18 जुलाई से अधिक मास लग रहा है और इसका समापन 16 अगस्त 2023 को होगा। sawan में अधिक मास का संयोग पूरे 19 साल बाद बन रहा है। इसे मलमास या पुरुषोत्तम मास भी कहते हैं। इस माह में सभी प्रकार के मांगलिक कार्य वर्जित होते हैं। जलाएं अखंड ज्योति। घर के मंदिर में लक्ष्मी और भगवान विष्णु की प्रतिमा या तस्वीर के सामने अखंड ज्योत प्रज्वलित करें। इसके साथ ही 11 कन्याओं को भोजन कराने से धन की देवी लक्ष्मी की विशेष कृपा बनी रहती है। मिलेगी लक्ष्मी जी की कृपा। हिंदू धर्म में शंख को बहुत ही पवित्र माना गया है। ऐसे में अधिक मास में शुक्रवार के दिन शंख में जल भरकर भगवान विष्णु का जलाभिषेक करें। ऐसा करने पर श्री हरि की तो कृपा प्राप्त होगी ही, साथ ही माता लक्ष्मी भी आपसे प्रसन्न होंगी। अधिक मास में शाम के समय दरवाजे पर दीपक जरूर जलाएं। ऐसा माना जाता है कि दरवाजे पर दीपक जलाने से घर में माता लक्ष्मी का आगमन होता है। तुलसी जी में अर्पित करें जल। सनातन धर्म में तुलसी जी का विशेष महत्व है। इसमें माता लक्ष्मी का वास माना गया है। इसलिए अधिक मास में सुबह स्नान आदि के बाद तांबे के लोटे से तुलसी में जल अर्पित करना चाहिए। तुलसी में जल अर्पित करने के बाद उनकी परिक्रमा करते हुए ओम श्री ह्रीं श्री कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्री ह्रीं श्री ओम महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करें। भगवान विष्णु को तुलसी दल अर्पित करें। नोट: यहां दी गई जानकारी सामान्य मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है। thepowerofom channel इसकी पुष्टि नहीं करता है।